हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। मैं हूं Neeshu विश्वकर्मा और स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Silai kaise sikhe। फ्रेंड्स, आज हम जो वीडियो लेके आए हैं वो दस साल की लड़की का लाछा और ब्लाउज़ है, तो उसकी कटिंग करेंगे हम बहुत ही सिंपल तरीके से। तो फ्रेंड्स, ये हमारा फैब्रिक है, ये शाइनिंग वाला फैब्रिक है और इसके ऊपर नेट लगाएंगे हम। तो सबसे पहले हम ये शाइनिंग वाला जो फैब्रिक है इसकी कटिंग करेंगे। फ्रेंड्स, हमने ये कपड़ा फोल्ड कर लिया है इस तरीके से, अम्ब्रेला जैसे अम्ब्रेला प्लाजो या अम्ब्रेला फ्रॉक वगैरह की कटिंग होती है इसी तरीके से होगी इसकी भी कटिंग। और ये क्योंकि इसका अर्ज कम है तो इसमें जॉइंट आएगा नीचे की साइड। तो हमें क्या करना है, जो हमारे लांछे की जो लंबाई है वो सैंतीस इंच तैयार है और जो इसके हिप्स है वो थर्टी है। तो हमें हिप्स का चौथा पार्ट लेके उसमें थ्री इंच प्लस कर देना है। तो हमारा हिप्स का चौथा पार्ट हो गया साढ़े सात, सेवन एंड हाफ, और इसमें हम थ्री इंच प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा टेन एंड हाफ। तो यहाँ पे हमारा जो आ रहा निशान ये यहाँ पे आ रहा है, इस पे एक निशान लगाएंगे हम इस तरीके से। अब इसकी लंबाई देखेंगे, जो इसकी लंबाई है वो छत्तीस है, क्योंकि आधा इंच नीचे से सिलाई में आएगा और आधा इंच ऊपर से, तो ये पैंतीस इंच रह जाएगा और इसके ऊपर दो इंच की बेल्ट लग जाएगी। तो हम सबसे पहले इसको यहाँ पे थर्टीन है और इसको इंच टैप को इस तरीके से घुमा देंगे, यहाँ से पकड़े रखना है इस तरीके से, इसको गोलाई में करेंगे। अब इसको नाप के देख लेंगे, हमारा ये टेन एंड हाफ ही हो रहा है, बैठ रहा है क्या, तो ये हमारा टेन एंड हाफ ही है। और अब इसको हम नीचे की तरफ इसके निशान कंप्लीट करेंगे। यहाँ से एक निशान यहाँ पे लगाएंगे। अब यहाँ पे थर्टी सिक्स बैठ रहा है तो थर्टी सिक्स पे एक निशान यहाँ पे लगेगा। ये गोलाई में निशान लगाएंगे इसको इस तरीके से।
तो फ्रेंड्स अब हम इसकी कटिंग करेंगे क्योंकि हमारे निशान जो है कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसके इसमें यहाँ पे नीचे की साइड जॉइंट आएगा। अब हम जॉइंट इसको इस तरीके से पलट लेंगे इसको, और यहाँ पे जो है हमारा कपड़ा है इसका हम जॉइंट देंगे इसमें इस तरीके से। यहाँ पे इसको इसका हम जॉइंट दे देंगे, यहाँ पे निशान लगा के इसका इसकी कटिंग कर देंगे। इसको यहाँ से काट लेंगे, नीचे से इसको एक सार कर लेंगे हम, बराबर रखेंगे इस तरीके से। कटिंग करते टाइम कपड़ा छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए इस तरीके से। ये हमारा जॉइंट का कपड़ा हमने ये लगा लिया है। अब इसी के साइज़ की हम नेट की कटिंग करेंगे। ये हमारी नेट है और इसकी कटिंग भी हमें इसी के साइज़ की करनी है। तो फ्रेंड्स हमने ये फोल्ड कर ली है नेट भी, और इसके ऊपर हम जो हमने ये शाइनिंग वाला फैब्रिक था हमारा इसकी कटिंग कर की है, ठीक इसी तरीके से हम नेट की भी कटिंग करेंगे, बिल्कुल सेम इसी साइज़ में। अस्तर हमारा थोड़ा एक इंच ज़्यादा हो गया, इसको हम एक इंच कम कर लेंगे बाद में। तो अब हमें इसकी कटिंग करनी है इस तरीके से। इसको पहले इसके ऊपर सेट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने ये जो फैब्रिक है शाइनिंग वाला ये नेट के ऊपर रख लिया है और हमें सेम इसी साइज़ का हमने ये कटिंग करना है इसकी। तो हमें बिल्कुल सेट कर लिया है। अब हमें इसकी कटिंग कर देंगे। इधर से पहले ऊपर की तरफ से इसकी कटिंग करेंगे। ये कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये शाइनिंग वाला जो फैब्रिक है इसको हटा लेंगे हम, और यहाँ पे ये नेट में भी ये जोड़ आएगा और हम इसी में से ये इस तरीके से हम इस तरीके से ये जो लांछे की कटिंग है वो कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम अस्तर की कटिंग कर लेंगे। अब हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। तो ये हमारी ब्लाउज़ का अस्तर है। पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे। इसका जो मेजरमेंट है वो सत्ताईस चेस्ट है और कमर पच्चीस है और जिसका तीरा है वो बारह है। तो हम हमें कट स्लीव बनानी है ब्लाउज़, तो इसके लिए हमें क्या करना है, छः सवा छः ले लेंगे हम ऊपर से यहाँ पे सवा छः ले लिया हमने। और जो इसके आर्म होल होंगे वो हम पौने छः पे लगा लेंगे यहाँ पे, और इसको हम इस तरीके से निशान को हम सीधी लाइन कर देंगे और हल्का सा गोलाई में यहाँ पे शेप दे देंगे इसकी इस तरीके से। अब हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। यहाँ पे जो चेस्ट है वो हमारी है वो पौने सात, क्योंकि सत्ताईस है हमारी ये टोटल, तो सत्ताईस का चौथा भाग जो होगा वो पौने सात होगा, तो पौने सात पे हम निशान लगाएंगे एक। और कमर के लिए जो निशान होगा हमारा वो पच्चीस इंच है, तो उसका हम लगा लेंगे सवा छः पे इस तरीके से। तो यहाँ पे दो दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए इस तरीके से, इस तरीके से। इसको हम सीधी भी रखेंगे इस लाइन को, क्योंकि हमें नीचे प्लेट डालनी है, दो प्लेट डलेगी इसमें। तो हम पहले प्लेट का भी निशान लगा लेंगे। अभी यहाँ पे तीन इंच रखना है हमें, तीन इंच पे, और जो प्लेट की लंबाई होगी वो पाँच इंच होगी, पाँच इंच होगी। यही हमें दूसरी साइड भी हम इसको कर लेंगे, निशान लगा लेंगे। प्लेट का निशान हो गया है और सिर्फ हमें दो ही प्लेट डालनी है, आगे वाले पी आगे वाले पीस में भी और पीछे वाले में भी। और यहाँ पे हम इसकी कटिंग कर देंगे इस तरीके से। अब जो गले गला है हमारा वो ढाई इंच पे निशान लगाएंगे, इसका ढाई इंच की चौड़ाई रखेंगे, क्योंकि दोनों पीस है इसमें, तो पीछे के हिसाब से हम ढाई इंच पे निशान लगाएंगे इस तरीके से। इसको गोलाई में कर देंगे इस तरीके से, इस तरीके से। ये हमारा गोलाई में हो गया। हल्की सी गोलाई देंगे थोड़ी सी और इसमें ऊपर से काट लेंगे हम ये।
तो अब हम आगे वाले भाग की कटिंग करेंगे। जो हमारा ये आगे वाला है फ्रंट पीस, इस तरीके से ये साढ़े चार पे निशान लगाएंगे हम, इस तरीके से साढ़े चार पे निशान लगाएंगे और चौड़ाई इसकी ढाई की रखेंगे हम इस तरीके से, और इसको सीधा लाइन खींच लेंगे और इसको गोलाई में ले लेंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। इस तरीके से हमारे आगे वाले गले की भी कटिंग हो गई है। तो अब हम कपड़े की कटिंग करेंगे। ये अस्तर है हमारा, अस्तर को हम इसके ऊपर थोड़ा आधा इंच, क्योंकि जो ब्लाउज़ की जो लेंथ है वो हमारी तैयार बारह इंच की होगी और हमने जो ये हमारा अस्तर है ये हमने साढ़े तेरह इंच का लिया है। तो साढ़े तेरह इंच से हम आधा इंच ज़्यादा लेंगे कपड़ा। तो इस तरीके से हम ये काट लेंगे इसको रख के इसके ऊपर ही इस तरीके से, बिल्कुल ऐसे ही काटना है। पीछे का है तो मैं इतनी काट दूंगी और इसमें से जो हमारा ये है ये पीछे वाले पार्ट हो गए दोनों। हम आगे वाले पार्ट की कटिंग करेंगे गले की। इसको इस तरीके से रखेंगे और इसको इस तरीके से, क्योंकि हमने आगे वाले गले की कटिंग इसमें कर रखी है तो इसी के ऊपर अस्तर को रख के सेम कटिंग कर देंगे हम। तो इस तरीके से हमने गले की कटिंग कर ली है। अब हल्का सा हम ज़्यादा नहीं कटिंग करेंगे, हम थोड़ा हल्का सा गहराई में लेंगे आर्म होल। ये आगे वाला भाग है इस तरीके से, बाकी का हम बाद में सिलाई करते टाइम देंगे। तो ये हमारी जो ब्लाउज़ की कटिंग है, दोनों पीस की कटिंग हो चुकी है कंप्लीट।